जय हिंद दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं Air India online form 2020 के बारे में कि कैसे आपको paramedical agent cum cabin service agent और कस्टमर एजेंट का ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करना है। तो आप इस वीडियो को देखते रहिए, मैं आपको इसके बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूं जिससे कि आप इस फॉर्म को बिना किसी मिस्टेक के भर पाओगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि बेसिकली ये फॉर्म आपको ऑनलाइन कम ऑफलाइन वे में भरना है, यानी कि आपको इसका फॉर्मेट ऑफलाइन वे में डाउनलोड करना है और फिर इसको हैंड से फिलअप करना है और फिलअप करने के बाद स्कैन करके आपको ये फॉर्म स्पीड पोस्ट या रजिस्टर्ड पोस्ट के माध्यम से पोस्ट नहीं करना, बल्कि एक ईमेल आईडी के ऊपर पीडीएफ में सेंड करना होगा। और वो आप कैसे कर पाओगे ये सब जानकारी आपको इसी वीडियो के अंदर मिलने वाली है। तो आप यहाँ पर इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन चेक कर लीजिए, इसमें आपकी किन स्टेशन या फिर किस लोकेशन के लिए वैकेंसी है वो देख सकते हैं, कितनी वैकेंसी है वो भी आप यहाँ पर चेक कर सकते हो और आपको उस पर क्या सैलरी दी जाएगी ये भी यहाँ पर आपको जानकारी दी जा रही है। इसके अलावा क्या क्वालिफिकेशन चाहिए अप्लाई करने के लिए, वो क्वालिफिकेशन आप यहाँ से चेक कर सकते हो। अगर आपके पास ये एग्जैक्ट क्वालिफिकेशन है तो तभी आप अप्लाई कर पाओगे। कस्टमर एजेंट की पोस्ट पर अप्लाई करने के लिए आपसे ग्रेजुएट की योग्यता मांगी है और साथ ही आपको कंप्यूटर ऑपरेशन की नॉलेज भी होनी चाहिए। अब बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की, तो इसमें जो आपका सिलेक्शन किया जाएगा ये बेसिकली आपका जो आपके अप्लाई करने की संख्या है उनमें से कुछ एप्लीकेशन यानी कि कुछ फॉर्म शॉर्टलिस्ट किए जाएंगे और फिर उनको जो इंटरव्यू है उसके लिए बुलाया जाएगा। अब चलिए बात करते हैं कि कैसे आपको ये फॉर्म फिलअप करना है। तो ये आपका एप्लीकेशन फॉर्म है, इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये पीडीएफ आपको ओपन करके यहाँ से इसको डाउनलोड कर लेना है और डाउनलोड करने के बाद आपको इसको प्रिंट करा लेना है। जो आपका ये एप्लीकेशन फॉर्म है फॉर ऑफिस यूज ओनली, ये आपको भरने की आवश्यकता नहीं है। आपको जो जानकारी भरनी है वो आप यहाँ से देख लीजिए। तो आपको यहाँ पर paste recent colour photograph sign across, आपको यहाँ पर एक अपना रिसेंट कलर फोटोग्राफ चिपकाना है और उसके ऊपर साइन कर देने हैं। आधे साइन यहाँ पर नीचे होने चाहिए और आधे फोटो के ऊपर होने चाहिए। इसके बाद यहाँ पर आता है पोजीशन अप्लाइड फॉर, यानी कि आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो। तो यहाँ पर दोस्तों आपको पोस्ट के नाम देखने को मिल पा रहे हैं, आपको उसी पोस्ट का नाम यहाँ पर लिखना होगा। नीचे है स्टेशन ऑफ चॉइस, यानी कि जो स्टेशन यहाँ पर आपको दिए जा रहे हैं इन स्टेशन में आप किस स्टेशन पर अप्लाई करना चाहते हो उसी स्टेशन का नाम आपको यहाँ पर लिख देना है। Full name in block letter, यानी कि आपको अपना पूरा नाम 10वीं की मार्कशीट के अनुसार लिखना है और ये नाम आपको अंग्रेजी के बड़े अक्षरों में लिखना होगा। यहाँ पर फर्स्ट नेम लिखिए, यहाँ पर मिडिल नेम और यहाँ पर सरनेम। फिर है फादर नेम, अब यहाँ पर आपको अपने पिताजी का नाम लिखना है। इसके बाद नीचे है डेट ऑफ बर्थ, अब आपको यहाँ पर अपनी डेट ऑफ बर्थ लिखनी होगी, पहले डे फिर मंथ और इसके बाद ईयर, आपको सेम फॉर्मेट में यहाँ पर DOB लिख देनी है। Place and state of birth, आप किस जगह पर और किस स्टेट में जन्मे हो उसका नाम लिखना है। जैसे कि मेरा जो पैलेस है वो सहारनपुर है और स्टेट है उत्तर प्रदेश, तो मैं सहारनपुर एंड उत्तर प्रदेश यहाँ पर लिखने वाला हूँ। इसी प्रकार से आपको लिखना होगा। एड्रेस फॉर कॉरेस्पॉन्डेंस, यानी कि प्रेजेंट एड्रेस, तो जो भी आपका प्रेजेंट एड्रेस है वो एड्रेस यहाँ पर आपको लिखना है, कंप्लीट एड्रेस लिखना है। सिटी का नाम आपको यहाँ पर सिटी के सामने डालना है और जो भी आपका पिन कोड है वो पिन कोड यहाँ पर लिख देना है। स्टेट आपकी कौन सी है वो स्टेट यहाँ पर आपको लिख देनी है। इसमें कैंडिडेट ऑल इंडिया से अप्लाई कर पाएंगे।
फिर telephone number residence with STD code, अगर आपके पास टेलीफोन नंबर है तो यहाँ पर दे दीजिए, नहीं तो इसको खाली छोड़ दीजिए। इसके अलावा आपको मोबाइल नंबर यहाँ पर डालना होगा जो कि मैंडेटरी है। अगर दो नंबर है तो दोनों डाल दीजिए कोमा लगा करके। इसके बाद यहाँ पर आपको अपनी ईमेल आईडी भी लिख देनी है। फिर आता है जेंडर, तो जो भी आपका जेंडर है आपको उसी के सामने यहाँ पर सामने लिख देना है। फिर है मैरिटल स्टेटस, तो आपका जो भी स्टेटस है उसी के सामने उसी कॉलम में आपको एक्स लिखना होगा, क्योंकि यहाँ पर बोला जा रहा है कि mark X in appropriate box, तो जो भी बॉक्स आपके ऊपर अप्लाई होता है उसी बॉक्स में आपको एक्स लिख देना है। नेशनलिटी के सामने आपको यहाँ पर INDIAN यानी कि इंडियन लिखना है और रिलीजन आपका जो भी है वो रिलीजन यहाँ से आपको लिख देना है। सिख, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, ये जो भी है वो आपको लिखना होगा। मदर टंग यानी कि आपकी मातृभाषा, तो जो भी आपकी मातृभाषा है वो आपको लिखनी है, चाहे हिंदी है चाहे इंग्लिश है, जो भी है वो आपको मेंशन करनी होगी। पैन नंबर, अगर आपके पास पैन कार्ड है तो यहाँ पर आपको उसका पैन कार्ड का नंबर लिख देना है। आधार कार्ड नंबर आपको यहाँ पर देना है, ये कंपलसरी रूप में नहीं है, अगर आपके पास नहीं है तो आप इनको खाली भी छोड़ सकते हो। फिर 13 पॉइंट आता है whether SC ST OBC EWS general candidate, तो यहाँ पर दोस्तों उसी के सामने कॉलम में आपको एक्स लिख देना है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको बोला जा रहा है कि अगर आप इस फॉर्म को SC ST OBC से फिलअप कर रहे हो तो आपको कास्ट सर्टिफिकेट भी इस फॉर्म के साथ अटैच करना होगा, जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा इश्यू होना चाहिए। फिर नीचे आता है B point whether ex serviceman, क्या आप एक्स सर्विसमैन हो, अगर हो तो यहाँ पर यस कीजिए, नहीं तो आपको नो के सामने टिक करना होगा। अगर आप यस करोगे तो आपको उसकी डिटेल्स भी यहाँ पर देनी होगी। वेदर फ्रॉम पुलिस सर्विसेज, अगर आप पुलिस सर्विसेज से हो तो आपको यस करना है, नहीं तो आपको नो लिखना होगा। Whether working in any government, semi government, public sector undertaking और ऑटोनोमस बॉडी, अगर यस करते हो तो आपको नॉन ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट यानी कि NOC, NOC से मतलब है कि जिस डिपार्टमेंट के अंदर अभी आप काम कर रहे हो वहां से आपने परमिशन ले ली है कि मैं इस पोस्ट पर अप्लाई कर रहा हूं और उनको कोई आपत्ति नहीं है कि आप इसमें अप्लाई कर रहे हो, तो उसको NOC बोलते हैं। आपको यहाँ पर यस नो में आंसर देना होगा। फिर है 14 पॉइंट एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, मैट्रिकुलेशन से आपको स्टार्ट करनी होगी, यानी कि शुरुआत में आपको 10वीं की जानकारी ही भरनी होगी। तो यहाँ पर आपको name of the university institute के सामने बोर्ड का नाम लिख देना है कि आपने किस बोर्ड से 10वीं पास की है। Date month and year of passing में आपको वो डेट डालनी है जब आपने 10th complete कर ली थी। ड्यूरेशन यहाँ पर आपका 1 ईयर का होता है, इसलिए आपको यहाँ पर 1 ईयर लिख देना है। परसेंटेज ऑफ मार्क्स या फिर क्लास डिवीजन भी आप देख सकते हो। 10th में आपको यहाँ पर परसेंटेज लिख देनी है कि आपकी 10th में कितनी परसेंटेज थी। 12th की जानकारी आती है तो आपको यहाँ पर बोर्ड का नाम देना है कि आपने किस बोर्ड से की है और किस डेट में पास कर ली थी वो लिखना है। ड्यूरेशन यहाँ पर आपको 2 ईयर का है, 11 12, तो आपको यहाँ पर 2 साल लिखना है और परसेंटेज ऑफ मार्क्स आपको यहाँ पर भर देनी है। फिर आती है डिग्री ग्रेजुएशन, तो यहाँ पर फर्स्ट ईयर के बारे में आपको देना है कि आपने किसके अंदर की है बेसिकली वो लिखना है, क्योंकि यहाँ पर बोला जा रहा है कि specified degree, example BA BSc BCom ETC, तो जो भी आपकी डिग्री है उसका नाम यहाँ पर आपको लिखना है।
और किस यूनिवर्सिटी से या फिर इंस्टीट्यूट से आपने की है उसका नाम आपको यहाँ पर लिखना होगा और डेट ऑफ पासिंग यहाँ पर डाल देनी है। ड्यूरेशन आपका कितने ईयर का था वो यहाँ पर आपको मेंशन करना होगा। बेसिकली आपको जो डिग्री की जानकारी है वो ईयर वाइज भरनी है, जैसे कि फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर और थर्ड ईयर, एक एक करके आपको परसेंटेज और जो ड्यूरेशन है वो लिखना होगा। इसके बाद अगर आप पोस्ट ग्रेजुएट की जानकारी दे रहे हो तो आप यहाँ पर इसकी जो पोस्ट ग्रेजुएट का कॉलम है ये यूज कर सकते हो, या आपके पास कोई अन्य क्वालिफिकेशन है तो आपको यहाँ पर एनी अदर स्पेसिफाई वाले कॉलम को यूज कर लेना है। इसके बाद नीचे आते हैं और आप देखोगे 15 पॉइंट जिसमें कि है fluency in language mark X in appropriate column. तो आपको जो भी लैंग्वेज आती है उसी के सामने आपको लिखना होगा, एक्स लिखना होगा। जैसे कि लैंग्वेज यहाँ पर इंग्लिश मेंशन है, इंग्लिश आपको रीड करनी आती है तो यहाँ पर इसके सामने एक्स लिख दीजिए रीड वाले कॉलम में। स्पीक करनी है यानी कि बोलनी आती है तो यहाँ पर एक्स लिख दीजिए। राइट यानी कि लिखनी आती है तो यहाँ पर आपको एक्स लिखना है। रिमार्क्स यानी कि क्या आप इसके बारे में कुछ जानकारी अतिरिक्त देना चाहते हो तो यहाँ पर आप छोटा मोटा लिख करके बता सकते हैं। फिर हिंदी अगर आपको आती है तो आपको सेम तरीके से उसके सामने भी यहाँ पर एक्स लिख करके बता देना है, वही चीज़ जो कि आपको आती है, जैसे कि रीड, राइट और स्पीक। लोकल, अगर आपको कोई लोकल लैंग्वेज आती है, जैसे कि आप महाराष्ट्र से हो और वहाँ की जो लोकल लैंग्वेज है वो मराठी है, तो आप वहाँ यहाँ पर वो जो लोकल लैंग्वेज है वो यहाँ पर स्पेसिफाई यानी कि उसका नाम दे सकते हो। और इसके अलावा रीड, स्पीक, राइट के सामने एक्स लगा करके बता सकते हो कि हाँ मुझे ये चीज़ आती है। मदर टंग यानी कि जो आपकी मातृभाषा है क्या वो आपको लिखनी, पढ़नी, बोलनी आती है, तो आपको यहाँ पर उसके सामने टिक कर देना है। साथ ही आपको बोला जा रहा है कि indicate whether any certificate language course done and the duration of the course along with a copy of such certificate, यानी कि क्या आपके पास कोई ऐसा लैंग्वेज कोर्स का सर्टिफिकेट है जो कि आप देना चाहते हो तो आप यहाँ पर दे सकते हैं। ये कोई कंपलसरी नहीं है, अगर आपके पास कोई सर्टिफिकेट नहीं है तो आप इसको ऐसे भी भर सकते हो। 16 पॉइंट है वर्क एक्सपीरियंस का, तो यहाँ पर अगर आपके पास कोई वर्क एक्सपीरियंस है और आप उसकी जानकारी देना चाहते हो तो आप कैसे भरोगे तो देख लीजिए। यहाँ पर आपको नेम ऑफ the organisation के अंदर उस कंपनी का नाम या उस बंदे का नाम देना है जहाँ पर आपने काम किया है, किस पोस्ट पर काम किया है वो आपको पोस्ट हेल्ड के सेक्शन में लिखना है, किस डेट से आपने वो वर्क ज्वाइन किया था वो आपको यहाँ पर फ्रॉम वाले कॉलम में लिखना है और टू वाले कॉलम में आपको लिखना है कि कब तक आपने काम किया था। नेचर ऑफ जॉब, आपके जॉब का काम किस तरह का था यानी कि आप क्या करते थे उसके बारे में आप थोड़ा सा मेन की रेस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पर लिख सकते हो। आपको साथ ही एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी इस फॉर्म के साथ अटैच करना होगा। फिर है particulars of demand draft issued. अब ये दोस्तों यहाँ पर है डिमांड ड्राफ्ट के बारे में जानकारी, तो यह आप क्लियर कर लीजिए। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो इसमें आपसे एप्लीकेशन फ़ीस मांगी गई है वो एप्लीकेशन फ़ीस बेसिकली यहाँ पर 500 रुपये है, बट SC/ST के लिए वो नहीं है। और ये फीस आपको बोला जा रहा है कि only the short listed candidate called for the selection process will have to submit a non refundable application fee, यानी कि जो कैंडिडेट इंटरव्यू के लिए बुलाए जाएंगे सिर्फ उन्हीं को फ़ीस देनी है। अगर आप अभी अप्लाई कर रहे हो तो आपको फ़ीस देने की कोई भी आवश्यकता नहीं है, बस आपको इस फॉर्म को स्कैन करके वहाँ पर तो भेजना ही है। और जब आप इसको लेकर के जाओगे, जब आप स्क्रीनिंग करके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन या इंटरव्यू के लिए शॉर्टलिस्ट हो जाते हो, तब आपको ये फ़ीस जमा करनी होगी, जो कि पेबल होगी आपकी Air India air transport services limited Mumbai में। और इसमें आपको ये फ़ीस जमा करनी है पर्सनल इंटरव्यू, ग्रुप डिस्कशन या फिर स्क्रीनिंग के टाइम। और SC ST candidate जो है और एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट है, इनको ये फ़ीस जमा करने की कोई भी आवश्यकता नहीं है, चाहे फॉर्म भरने से पहले या फिर इंटरव्यू के टाइम में। तो अभी के लिए आपको ये जानकारी खाली छोड़ देनी है, आपको ये तब भरनी होगी जब आप सिलेक्ट किए जाते हो इंटरव्यू के लिए। फिर relatives working in Air India Limited और it's subsidiary companies, अगर आपके कोई रिलेटिव्स इसके अंदर काम करते तो आप यहाँ पर उसके नाम दे सकते हैं। अगर कोई भी काम नहीं करता इसके अंदर तो आप इनको खाली छोड़ दीजिए। अभी आपका डिक्लेरेशन है, आपको यहाँ पर पैलेस का नाम लिखना है कि किस जगह से आप इस फॉर्म को भर रहे हैं, किस डेट में आपने इस फॉर्म को भरा है वो डेट यहाँ पर लिखनी है, और सिग्नेचर ऑफ एप्लीकेंट यानी कि आपको अपने सिग्नेचर यहाँ पर कर देने हैं। ये करने के बाद नीचे आते हैं और आप देखोगे list of documents copies to be attached with the application, यानी कि आपको उन डॉक्यूमेंट्स को यहाँ पर टिक करना है जो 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 डॉक्यूमेंट आप इस फॉर्म के साथ सेंड करने वाले हो, भले ही वो ईमेल के माध्यम से करोगे। तो please also bring all original document certificate for verification, यानी कि जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा तब आपको इनके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट भी लेकर के जाने होंगे। तो यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ी अगर आपके ऊपर एप्लीकेबल है तो आपको यहाँ पर उसके सामने राइट टिक करना, नहीं तो इसको खाली छोड़ दीजिए। स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट जो आपकी टीसी होती है, क्या आपके पास वो है, आपको यहाँ पर उसके सामने टिक कर देना है। 10वीं की marksheet and passing certificate, 12th की marksheet, first year graduation marksheet, second year degree certificate. तो बेसिकली आपके ऊपर जो जो भी डॉक्यूमेंट यहाँ पर लागू हो रहे हैं आपकी जानकारी के अकॉर्डिंग उन्हीं के सामने आपको टिक करना है, और टिक करने के बाद आपको वो जो फोटोकॉपी है उनकी अभी इस फॉर्म के साथ भी अटैच करनी होगी। यहाँ पर अलग से आपको परफॉर्मा दिया जा रहा है ओबीसी सर्टिफिकेट का। बेसिकली आपने जो सर्टिफिकेट बनवाया है आप ये यूज मत कीजिए, वही फोटोकॉपी आपको इसके साथ अटैच करनी होगी। ये एक ऐसा इनका नियम होता है, अपनी तरफ से ये प्रोवाइड कराते हैं। अगर किसी के पास ओरिजिनल में नहीं है वो इनका यूज करके भी इसी सर्टिफिकेट को इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये आपका एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप हो चुका है। तो अब इसको कैसे सेंड करना है वो भी आप यहाँ पर देख लीजिए। तो यहाँ पर दोस्तों जो आपको ईमेल आईडी देखने को मिल पा रही है, इस ईमेल आईडी के ऊपर आपको 2 अक्टूबर 2020 से पहले इस फॉर्म को सेंड करना होगा। अब मान लीजिए आपने फॉर्म भर लिया है, आपको भरने के बाद इसको स्कैन करना होगा। स्कैन करने के बाद जो जो डॉक्यूमेंट आप इस फॉर्म के साथ अटैच करने वाले हो, जैसे कि 10वीं की मार्कशीट, 12वीं की मार्कशीट, जो अन्य क्वालिफिकेशन है आपकी उसकी marksheet, Aadhaar card, photocopy, PAN card की और एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट की, यानी कि जो जो डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर आपने टिक किए हैं उन सभी डॉक्यूमेंट को भी यहाँ से आपको स्कैन कर लेना है। स्कैन करने के बाद आपको गूगल में आना है और यहाँ पर सर्च करना है इमेज टू PDF converter. तो यहाँ पर दोस्तों आपको सर्च करना है और सर्च करने के बाद जो पहली वेबसाइट आएगी उसको ओपन कर लेना है और ओपन करने के बाद यहाँ पर दोस्तों आपको उन सभी इमेज को ऐड कर लेना है। सबसे पहले PDF जो आपका फॉर्म एप्लीकेशन फॉर्म है वो ऐड कीजिए। इसके अलावा अन्य सभी डॉक्यूमेंट भी, अन्य सभी जो फोटोग्राफ है वो भी ऐड कर लीजिए और उनको ऐड करने के बाद आप इन सबको एक PDF file में कन्वर्ट कर लीजिए, जो कि फ्री में ही हो जाएगा। और इसको होने के बाद आपको ये जो ईमेल आईडी यहाँ पर दी जा रही है जो कि है hrhq.aiasl@airindia.in, इसके ऊपर सेंड कर देना है। साथ ही a recent not more than 3 month old colour passport size photograph of the full face front view should be pasted neatly in the space provided in the application form, यानी कि आपको अपने एप्लीकेशन फॉर्म के अंदर आपका फ़ोटो अच्छा सा लगाना होगा। तो दोस्तों इस प्रकार से आप यहाँ पर ये एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप कर पाओगे। I hope ये जो प्रोसेस है वो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको कहीं पर कोई भी प्रॉब्लम आई है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करूँगा कि आपको जितना जल्दी हो सके आंसर कर सकूँ। और इस वीडियो के लास्ट में एक बार फिर से मैं आपसे कहना चाहूँगा कि प्लीज़ उस वीडियो को लाइक, शेयर और साथ ही साथ आपके अपने YouTube channel GyanDev host को सब्सक्राइब कर ले और सब्सक्राइब करने के बाद बेल के आइकन को दबा दे ताकि आपको आगे आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए। जय हिंद दोस्तों।